दोस्तों, आप सभी को मकर संक्रान्ती की हार्दिक शुभकाम नाएं. राधे राधे जय श्री कृष्णा, जब सूर्य भगवान धनु राशे को छोड़ कर मकर राशे में प्रवेश करते हैं, तो इसी दिन को मकर संक्रान्ती के रूप में मनाया जाता है. संपूर्ण भारत म मकर संक्रान्ती को बहुत ही हर्ष और उल्लास के साथ साथ मनाया जाता है. वैसे तो इस बार मकर संक्रान्ती 15 जनवरी को पढ़ रही है. हिंदू कैलेंडर के हिसाब से कई लोग कह रहे हैं कि 14 तारीख को पढ़ रही है. परंतु आपको बता दें कि कई बार मकर संक्रान्त 12 और 13 को भी पड़ी है हिंदू कैलेंडर देखे तो इस बार 15 जनवरी को पड़ रही है इसी के साथ आपको बता दें कि मकर संक्रान्ती हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि मकर संक्रान्ती के दिन कुछ ऐसे उपाय होते हैं अगर उनको कर लिया जाए तो हमारे जीवन की जन्म जन्मांतर की गरीबी खत्म हो जाती है दोस्तों ध्यान दीजिएगा मकर संक्रान्ती के दिन माता लक्ष्मी की पूजा होती है भगवान विश्नु की पूजा होती है सूर्य भगवान की पूजा होती है पूरे देश में इस त्यवहार को मनाया जाता है। हिंदु धर्म की मान्यताओं के हिसाब से भगवान विश्णु ने संपूर्ण असुरों का संहार कर दिया था. संपूर्ण असुरों का अंत करके उनके सिर को मंदार परवत में दबा दिया था और युद्ध की समाप्ति की घोशना की थी दूसरी कहानी बताई गई है वहे पवित्र गंगा नदी को ले करके जैसा कि आपको पता ही है कि गंगा को मा की संजहा दी गई है माना जाता है कि मकर संक्रान्ती के दिन ही गंगा मैया धर्ती पर अवतरित हुई थी कलब कुल मिला कर समझ लीजिए कि मकर संक्रान्ती का दिन बहुत ही पवित्र दिन है बहुत ही शुभ कार्य दिन है और बहुत ही कल्यान कारी दिन माना जाता है इसलिए दोस्तों, आपको हिंदू पुराणों के बारे में एक-एक जानकारी अवश्य होनी चाहिए। बहुत ध्यान दीजिएगा, मकर संक्रान्ती के दिन एक ऐसा दिन होता है, जिस दिन भगवान विश्णु की माता लक्ष्मी की पूजा आराधना की जाती है। क्योंकि मकर संक्रान्ती का दिन एक ऐसा दिन होता है, जिस दिन अगर आप सही समय पर पूजा पाठ उपाय कर लेते हैं, तो आप एक साथ सूर्य भगवान शनिदेव माता लक्ष्मी भगवान विश्णु को प्रसन्न कर सकते हैं। इससे आपके जीवन की जन्म जन्मांतर की गरीबी हमेशा हमेशा के लिए चली जाएगी, आपके जीवन से कष्ट हमेशा के लिए चला जाएगा, दुख हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा, आपका दुर्भाग्य भाग्य में बदल जाएगा। इसलिए दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी और भगवान विश्नु का आपको आशीरवाद मिले, तो कमेंट बॉक्स में सबसे पहले लिख दीजिए, माता लक्ष्मी की जाए दोस्तों, मकर संक्रान्ती के बारे में हमने आपको कुछ साधारण सी बातें बता दी, जो आपको जाननी जरूरी थी, अब जो आपको हम जानकारी देने जा रहे हैं, वह ऐसी जानकारी है, जो आपके जीवन को बदल करके रख दें कि अब मान लीजिए, आपके पास पैसा आता है, परन्तु पैसा एकता नहीं है, दूसरी तरफ आप ठक चुके हैं, म भग्य पड़ा हुआ है, एक बात और जान लीजिए दोस्तों, संपून दुनिया ज्योतिश शास्त्र पर टिकी हुई है, जिसकी वजह है, जब आपके ग्रहों की चाल आपके लिए अच्छी होगी, तब आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होगा, जब आपके ग्रहों क कि चाल भी आपके लिए अच्छी हो जाएगी, माता लक्ष्मी का अगर आपको आशीरवाद मिल गया, तो आपके घर में धन आना चालू हो जाएगा, अगर भगवान विश्नु का आशीरवाद मिल गया, तब तो मान लीजिए आपके जीवन में कष्ट आ ही नहीं सकता, इ बहुत ही शुभ और कल्यानकारी है, इस दिन की गई साधना आपके जीवन की गरीबी परेशानी कष्ट को खत्म कर सकती है, तो बस आपको ये करना है कि मकर संक्रांती के दिन हलकी सी पूजा कुछ व्रिक्षों के सामने जाकर कर ले ली है, मकर संक्रांती के दिन उस व्रिक आगमन शुरू हो जाएगा। आगमन शुरू हो जाएगा। इसमिक धन की प्राप्ती होगी दूसरी तरफ भगवान विश्नु का आशिरवाद प्राप्त होने से आपके जीवन में जो कसना रहे हैं। तो अपने आप हटना चालू हो जाएंगे अब आपको शनिवार के दिन पीपल के व्रिक्ष के पास जाना है। एक घी का दीपक जलाना है, घी का दीपक जलाकर आपको अपने। मनोकामना बोल नहीं है, पीपल के व्रिक्ष को बिना छुए सिर्फ घी का दीपक जलाना है, भगवान विश्नु माता लक्ष्मी को अपनी जो भी मनोकामना है, वह बोलनी है और अपने घर वापस चले आना है. 15 जनवरी मकर संकरांती के दिन यह क्रिया करने से मान के चलिए आजीवन कई तरीके के कष्ट खत्म हो सकते हैं, इसलिए पीपल के व्रिक्ष के नीचे अगर यह क्रिया आप 15 जनवरी को करते हैं, तो मान के चलिए आपको भगवान विश्नु और माता लक्ष्मी का आशिरवा अशिर्वाद प्राप्त होगा। इतना करने भर से आपके जीवन में कई कल्यानकारी और शुबकारी समय आएंगे भौतिक सुखों की आपको प्राप्ती होगी भगवान भोलेनात का आशिर्वाद मिलेगा। एक बार। इतना करने भर से मान के चलिए आपके नौकर आपका साथ देंगे मान के चलिए आपके खिलाफ जो हो गए थे आपके खिलाफ खड़े हो गए थे वह आपका साथ। आठ देना चालू कर देंगे आपके जीवन से परेशानियां कष्ट हमेशा हमेशा के लिए चली जाएंगी अभी तक हमने आपको वो बातें बताई हैं दोस्तों जो हिंदू पुराणों के हिसाब से है वह जांकारी है जो आपके जीवन में बदलाव ला सकती है इसलिए आप हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हिंदू पुराणों की हर जांकारी आप इसी चैनल पर मिल जाएगी अब आखिरी व्रिक्ष जो आपको चू करके आना है दोस्तों वहीं एक ऐसा व्रिक्ष है जिसको अगर आप चू लेते हैं तो मान के चलिए आपके जीवन से परिशानियां चली जाएंगी आपके घर पर सुख समरिधी आएगी वह शमी का पौधा इसे आपको शाम के वक्त सिर्फ चूना है शमी का व्रिक्ष नहीं होता है यह पौधा होता है आपको इसे सिर्फ छुना है और घर वापस आना है लेकिन इस समय अगर इसके सामने पूजा आराधना की जाए तो वह कैसी होगी हम आपको बता देते हैं देखिए आपको करना यह है कि शाम के वक्त किसी भी शनिदेव के मंदिर जाना है वहाँ पर एक घी का दीपक जला देना है साथ बार मन ही मन में आपको शनिचालीसा का पाठ कर ले ना है 15 जनवरी को यह क्रिया करनी है फिर आपको जहां कहीं भी शमी का पौधा लगा हो या क पौधे के गमले को अगर आप छूकर के घर वापस आ जाते हैं तो मान के चलिए आपके राहूं के तु आपका साथ देना चालू कर देंगे आपके नौगरह आपके साथ हो जाएंगे आपका दुरभागे भागे में बदल जाएगा मान लीजिए आपके दुश्मन आपके पीछे खड़े थे आपके दुश्मन आपको हानी पहुचाना चाहते थे वो आपका एक बाल भी बाका नहीं कर पाएंगे दोस्तों आज की जांकारी आपके जीवन को बदल करके रख सकती है इसको नजरंदाज मत कीजिएगा बस इतना ध्यान दीजिएगा अगर आप 14 जनवरी को यह उपाय करने जा रहे हैं मान लीजिए सारे व्रिक्षों को चुआ रहे हैं तो इसमें बस पीपल के व्रिक्ष को चू लेगा क्योंकि माना जाता है कि कभी भी रविवार कि दिन तुलसी के पौधे को और पीपल के व्रिक्ष को नहीं चूना चाहिए बहुत अशुब होता है यह आपके जीवन में परेशानियां ला सकता है इसलिए रविवार के दिन पीपल के व्रिक्ष को न छूएगा बाकी व्रिक्षों को आप छू सकते हैं और पौधों को छू सकते हैं लेकिन रविवार के दिन कभी भी पीपल के व्रिक्ष और तुलसी जी के पौधे को नहीं छूना चाहिए